हेलो स्टूडेंट्स, क्लास ट्वेल्थ की मैथमेटिक्स की पहली क्लास हम लोग आज शुरू करने वाले हैं। लॉकडाउन का पीरियड है, कोरोना वायरस का फियर है, लेकिन इस फियर में, इस एपिडेमिक के टाइम में भी आप लोग को अपनी घर पे पढ़ाई जारी रखनी है। किसी तरीके का कोई आलस नहीं करना है, क्योंकि पढ़ाई आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग ट्वेल्थ क्लास में हो, ट्वेल्थ क्लास के बाद आप लोग की आगे की स्टडी करनी है, तो कोई भी आप अपनी तरफ से कोई लेजीनेस ना दिखाएं, घर पे अच्छे से पढ़ाई करें। और अब जब पढ़ाई शुरू हो गई है तो इसमें पूरा अपना योगदान दें। ये ना हो कि आप लूजनेस, कोई लेजीनेस एनी एनी वे दिखाएं, ठीक है। तो पूरी तरह से पढ़ाई करनी है, आप लोग का साल इंपॉर्टेंट है। लॉकडाउन का पीरियड अभी है, कल ख़त्म हो जाएगा अचानक ही, और आप सब चीज़ें आपके सामने होंगी, पूरा साल आपके सामने नहीं होगा, टाइम जा चुका होगा, एग्ज़ाम्स आ जाएंगे, इसलिए आप लोग अपनी पढ़ाई करनी है। तो आप अपनी तरफ से रेडी रहिए, बिल्कुल परफेक्ट टाइट होकर बिल्कुल स्टडी कीजिए। तो आज हम लोग अपना पहला चैप्टर शुरू करने वाले हैं। चैप्टर का नाम है संबंध एवं फलन, relation and functions. So so इस चैप्टर के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपने पिछले साल आपका जो पहला चैप्टर था सेट्स का, उसको रिवाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि वो चैप्टर इस चैप्टर में यूज़ होगा। उस चैप्टर में जो नॉलेज है वो इसमें यूज़ होने वाली है। तो बेटर होगा वो चैप्टर आप रिवाइज़ करें, या फिर साथ जब इस चैप्टर को आप पढ़ें तो उसके नोट्स अपने साथ में रखें, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप पे जगह जगह आपको कहीं ना कहीं ज़रूरत पड़ेगी कि अपने पिछले नोट्स देखने पड़ेंगे। तो बेटर ये होगा कि आप अपने पिछले नोट्स निकाल के बाहर रखें, संभाल के अपने साथ जब इस चैप्टर की तैयारी करें। सो, फिर से हम स्टार्ट करते हैं। ये हमारा पहला चैप्टर, पहली क्लास, संबंध एवं फलन, रिलेशन एंड फंक्शन। वेल, तो पहली चीज़ हमारे दिमाग में आता है रिलेशंस। वेल, रिलेशंस तो हम सभी जानते हैं, डिफरेंट टाइप के रिलेशंस हमारे आसपास अपने परिवार में, परिवार के बाहर होते हैं। कोई चाचा है, पापा है, मम्मी है, फूफा है, बुआ है। लेकिन यहाँ पे मैथमेटिक्स में रिलेशंस हमको पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पे केवल सगे संबंधी वाला रिलेशन नहीं होगा, मैथमेटिक्स वाले रिलेशंस होंगे। तो इसकी एक प्रॉपर डेफिनेशन होनी चाहिए, प्रॉपर वे होना चाहिए पढ़ने का। तो इसमें हम जब शुरू करते हैं तो यहाँ पे एक संबंध के कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। तो इन संबंधों को आप देख रहे हैं, जैसे पहले नंबर पे एक संबंध है, यहाँ पे दिया हुआ है मोहन सोहन का पिता है। यहाँ पे जो पहला पर्सन है वो दूसरे पर्सन का क्या है, फादर है, पिता है। सेकंड एग्जाम्पल में कह रहे हैं ए बी रेखा पी क्यू पर लंब है, यानी जो पहला पर्सन, पहला जो थिंग है ए बी रेखा, वो दूसरी रेखा पे क्या है, लंब है। तीसरा एक्स वाई से कम है, चौथा वाई एक्स से विभाज्य है, पांचवा त्रिभुज एक्स त्रिभुज वाई के सर्वांगसम है। आप सभी पढ़ चुके हैं सर्वांगसम त्रिभुज, इसके सभी अंग समान हो। सिक्स में दे रखा है वाई एक्स का वर्ग है।
So different type के रिलेशन यहाँ पे दिए गए हैं। इसमें हर रिलेशन में दो अवयव हैं। पहले में मोहन एक अवयव है, दूसरा अवयव क्या है? सोहन। यहाँ Mathematics है, Mathematics में हम अवयव बोलेंगे, एलिमेंट्स। आप पिछले चैप्टर में जो अपने मैं बता रहा हूँ, अगर आप रिवाइज करेंगे तो वहाँ पर भी हम लोग अवयव के वे में पढ़ते हैं, क्योंकि सेट्स में होते हैं एलिमेंट्स। सो ये यहाँ पे सेट्स की बात होने वाली है, Mathematics है, तो यहाँ पे अवयव की तरह ट्रीट करेंगे। मोहन कोई इंसान नहीं, अवयव है। Mathematics में इंसान खत्म, अवयव शुरू। तो पहला यहाँ पे आ रहा है मोहन सोहन का पिता है, तो यहाँ पे दो अवयव है। नेक्स्ट एग्जाम्पल में भी दो अवयव है, ए बी रेखा और पी क्यू रेखा। तीसरे में भी दो अवयव है, एक एक्स है, दूसरा वाई। तो यहाँ पे अवयव है। तो यहाँ पे हर बार एक अवयव दूसरे अवयव से किसी न किसी तरीके से रिलेटेड है, संबंधित है और संबंध डिफाइन होगा। पहले एग्जाम्पल में मोहन सोहन का पिता है, यहाँ पे संबंध क्या है? पिता। ओके, सबसे लास्ट एग्जाम्पल अगर आप देखें, वाई एक्स का वर्ग है। वाई क्या है? एक्स का वर्ग। इसका मतलब ये नहीं कि एक्स भी वाई का वर्ग हो, केवल वाई एक्स का वर्ग है, ठीक है। तो संबंध डिफाइंड है पहले से दूसरे में। सो, सबसे ला, लास्ट लाइन में अगर आप पढ़ेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है यदि एक्स वाई किसी संबंध आर द्वारा संबंधित हैं। अब जो मैंने एग्जाम्पल वाले एक्स वाई थे आप वो भूल जाइए, अब ये इंडिपेंडेंट नया थिंग बता रहे हैं यहाँ पे, तो आप बिल्कुल ही वाई एक्स में कंफ्यूज मत होइए। अब ये एक्स और वाई जनरल है, ठीक है। तो फिर से पढ़ते हैं सबसे लास्ट लाइन, यदि एक्स कॉमा वाई किसी संबंध आर द्वारा संबंधित है तो इसे एक्स कैपिटल आर वाई लिखते हैं। यहाँ पर पढ़ने का तरीका ये है कि आप पढ़ेंगे X related to Y, English में बोलते हैं एक्स रिलेटेड टू वाई, जबकि हिंदी पढ़ते हैं कि एक्स का संबंध वाई से है। संबंध आर दिया हुआ होता है, संबंध आर हर बार डिफाइन होगा हर कंडीशन में। बिना संबंध के हम कोई भी रिलेशन नहीं बना सकते कि किस चीज़, कौन सी चीज़ किससे कैसे संबंधित है, यानी पहला अवयव दूसरे अवयव से कैसे संबंधित है हम नहीं डिफाइन कर सकते जबकि ये पहले से डिफाइन ना हो। तो हर बार संबंध डिफाइन जरूर होगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, तो जैसे इसमें लिखने का तरीका ये है, जैसे सेट्स में हम, मैं बता रहा हूँ, आप पिछले साल के चैप्टर रिवाइज करेंगे तो उसमें संबंध या सेट्स इस तरीके से पहले बताया जाता है। सेट्स में भी एक चीज़ है, आपने पढ़ा होगा क्रमित युग्म। तो यहाँ पे एग्जाम्पल दिया, एग्जाम्पल नहीं है, यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है कि इस प्रकार, जैसे लिखा हुआ है इस प्रकार एक्स कॉमा वाई, ये एक ऑर्डर्ड पेयर है, क्रमित युग्म, जिसमें पहला वाला अवयव दूसरे वाले अवयव से संबंधित होता है। वेल, तो इसमें यहाँ पे लिखा हुआ है X comma Y belongs to R, ये जो साइन बना हुआ है ई की तरह, इसे हम आप जानते हैं, बोलते हैं belongs to. So X comma Y belongs to capital R, और जो बीच में साइन बना हुआ है, बीच में दो एरो वाला, इसको बोलते हैं is equivalent to, is equivalent to, यानी दो इस साइन के इस तरफ वाली जो क्वांटिटीज़ हैं और इस साइन के उस तरफ वाली जो एक्सप्रेशंस हैं, ये दोनों एक्सप्रेशंस क्या है, इक्विवेलेंट है, यानी एक ही चीज़ को शो कर रहे हैं, एक ही चीज़ प्रदर्शित कर रहे हैं, रिप्रेजेंट कर रहे हैं। यानी इस तरफ जो लिखा हुआ है वो भी कहने का वही तरीका, और उस तरफ जो लिखा हुआ है कहने का मतलब वो भी वही है, बस उसको शॉर्ट वे में लिखा हुआ है कि X related to Y. Okay, इसके आगे लिखा हुआ है, इसमें कुछ एक्स और वाई के, यदि एक्स और वाई संबंध आर द्वारा संबंधित संबंधित नहीं है तो इसको हम इस वे में लिखते हैं। आर को हम लोग स्लैश कर देते हैं, काट देते हैं। तो x not related to y, इसको पढ़ते हैं x not related to y, तो इस वे में सूचित करते हैं इसे, और हिंदी में बता रखा है एक्स का संबंध वाई से नहीं है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो इसमें लिखा हुआ, मान लीजिए एक्स कॉमा वाई एक क्रमित युग्म है जहाँ एक्स कॉमा वाई वास्तविक संख्याएँ हैं। ओके, अब यहाँ पे मैंने कहा एक्स वाई को जनरल की तरह ट्रीट करना है, हर बार एक नई कंडीशन होगी। तो इस बार एक्स वाई क्या है, वास्तविक संख्या है। एक्स और वाई के आपसी संबंध तीन प्रकार के हो सकते हैं, यहाँ पे क्या रखा है, यस बिल्कुल, एक्स और वाई अगर जब वास्तविक संख्याएँ हैं तो तीन पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। या तो एक्स वाई से छोटा होगा, पहला वाला जैसे दे रखा है x lesser than y, second वाला या तो एक्स वाई के बराबर होगा, या तीसरा कंडीशन एक्स वाई से बड़ा होगा। तो तीनों कंडीशन पॉसिबल है, वो तीनों कंडीशन यहाँ पे मेंशन की गई हैं। तो कंडीशन जब उन्होंने रिलेशन चेंज किया, अब एलिमेंट्स चेंज करें तो क्या कहते हैं पॉसिबिलिटीज़ भी चेंज हो गई। यहाँ पे तीन पॉसिबिलिटीज़ दी गई हैं। इसी प्रकार यदि एक्स कॉमा वाई सरल रेखाओं का युग्म है तो दो प्रकार के संबंध हो सकते हैं, यहाँ पे उन्होंने दिया हुआ है। यदि एक्स और वाई सरल रेखाओं का युग्म है, दो सरल रेखाएँ हैं, तो दो प्रकार के संबंध हो सकते हैं, उन्होंने यहाँ पे कहा है। पहला एक्स समांतर है वाई के, तो एक्स पैरेलल टू वाई, ये मैथमेटिकल सिंबल है। सेकंड कह रहे हैं एक्स लंब वाई पे, यानी x parallel to, oh sorry sorry x perpendicular to y. तो यहाँ पे उन्होंने दो संबंध बताए हैं, या तो समांतर होंगे या लंब होंगे। लेकिन आप, मैं यहाँ पे एक करेक्शन करना चाहूँगा, इन लोगों ने शायद यहाँ पे मेंशन नहीं किया है, पता नहीं क्यों, लेकिन जब दो रेखाएँ होंगी तो दो रेखाओं में संबंध डिफरेंट हो सकते हैं। इनके अलावा भी कोई ज़रूरी नहीं है कि दो रेखाएँ आपस में काटे ही, और अगर काट रही हैं तो कोई ज़रूरी नहीं है कि हर बार परपेंडिकुलर ही काटें। तो परपेंडिकुलर ना काट के वो किसी और एंगल पे भी काट सकते हैं, और पैरेलल ना होके वो किसी और वे में भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे एक तीसरी कंडीशन भी होनी चाहिए जो परपेंडिकुलर के अलावा होनी चाहिए थी। हालांकि एक फोर्थ कंडीशन एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी केस भी बन सकता है, वो ये कि दोनों एक दूसरे पे पूरे पूरे संपाती हों, एक रेखा दूसरी रेखा के ऊपर ही हो, तो वो भी एक स्पेशल केस हो सकता है। वेल, हम ज़्यादा डीप में नहीं जाके अभी केवल जनरल वे में थोड़ा बहुत समझते हैं, ठीक है। इसके आगे चलते हैं। एक एग्जाम्पल आ रहा है बहुत प्यारा यहाँ पे। तो एग्जाम्पल अगर आप पढ़ें, यहाँ पे लिखा हुआ है, मान लो x के मान वन टू थ्री हैं और y के मान दिया हुआ है one three five six nine ten है, और संबंध है कि, देखिए संबंध आ गया, अगर x आएंगे और y आएंगे तो संबंध भी आना पड़ेगा। तो यहाँ पर संबंध आ रहा है कि x का वर्ग y के बराबर है, अर्थात y is equal to x square. तो संबंध ने डिफाइन कर दिया कि y क्या है, x के स्क्वायर के इक्वल है। तो संबंध ध्यान रखना पड़ेगा। वेल, इन्होंने आगे कुछ चीज़ें और दे रखी, one related to one, one not related to three, one related not related to five. ये जो ढेर सारे दिए हुए हैं सेक्शन, यहाँ पे सबसे पहला वन आर वन, दूसरा one are not related to three, one not related to five, one not related to six. इस तरीके से ये करीब one two three four five यहाँ पे करीब 18 सेक्शंस दे रखे हैं 18 मतलब रिलेशन नॉट रिलेशन दे रखे हैं। तो इनमें हमें पहचाना उपरोक्त क्रम में y is equal to x square के संबंध को संतुष्ट करने वाले क्रमित युग्म लिखिए। तो ऊपर ये ढेर सारे क्रमित युग्म लिखे हुए हैं ऑर्डर्ड पेयर, इनमें से जो संबंध को संतुष्ट संतुष्ट करते हैं उनको लिखना है। तो पहले तो हम सारे अपने अवयव ले लेते हैं। पहले x is equal to क्या दिया हुआ है, वन टू थ्री। हल में देखिए, हमने पहले हल में लिख लिया कि हमें क्या क्या दिया हुआ है। हल में x बराबर दिया हुआ है वन टू थ्री, वाई बराबर दिया हुआ है, उनके सेट्स ले लिए, सेट्स बना लिए, ओके, समुच्चय आ गया। देखिए पुरानी वाली बातें। नेक्स्ट आ गया कि क्रमित युग्म ऑर्डर्ड पेयर बनाने के लिए देखिए पुरानी बातें हैं सब, x into y, x cross y किया तो एक्स क्रॉस वाई के कितने रिलेशन ऑर्डर्ड पेयर बन सकते हैं, ये सब दिए हुए हैं। देखिए बहुत सारे दिए हुए हैं। ये जो मिडिल ब्रैकेट से स्टार्ट किया one comma one, one comma three, one comma five, one comma six, one comma nine से लेके चलते हुए आखिरी तक थ्री कॉमा टेन तक गए हुए हैं। यानी हर single element of x, x का हर सिंगल एलिमेंट वाई के सिंगल एलिमेंट के साथ रिलेशन बनाएगा। One two one, one two three, one two five, one two six, one two nine, one two ten, two two one, two two three, two two five, two two six, ये सारे संबंध पॉसिबल हैं। तो ये तो अभी संबंध पॉसिबल है, लेकिन यहाँ पे जो इन्होंने डेफिनेट एक संबंध बता दिया है कि y is equal to x square, अब उन इस कंडीशन को, सॉरी, इस कंडीशन को कौन-कौन फुलफिल कर रहा है वही हमारे संबंध इसमें वैलिड होंगे। तो इसमें कौन-कौन है जो वैलिड मतलब इस संबंध को फुलफिल कर रहे हैं, तो उसमें केवल दो ही निकल के आएंगे जो सबसे लास्ट टाइम में देखेंगे। इनमें y is equal to x square के संबंध को संतुष्ट करने वाले क्रमित युग्म का समुच्चय capital R is equal to one comma one और थ्री कॉमा नाइन है। क्यों है वन कॉमा वन और क्यों है थ्री कॉमा नाइन? बिकॉज जो पहला कोष्टक दिया हुआ है वन कॉमा वन, इसमें जो दूसरा वाला वन है वो का अगर स्क्वायर कर देंगे तो पहले वाले वन के बराबर है। यानी जो पहला पहला ऑब्जेक्ट है उसका अगर हम स्क्वायर करेंगे तो दूसरे ऑब्जेक्ट के बराबर है, क्योंकि पहला वाला जो ऑर्डर्ड पेयर में जो पहला एलिमेंट होता है वो एक्स को शो करता है, दूसरा एलिमेंट वाई को। तो एक्स का स्क्वायर वाई वाई के बराबर हो रहा है केवल इन दो केस में। इसके अलावा और किसी भी केस में ये चीज़ फुलफिल नहीं हो रही है। आप कोई भी जनरल उठा लेंगे, जैसे कि एक्स क्रॉस वाई के सामने जो अवयव लिखे हुए हैं उसमें सबसे लास्ट अवयव है जो पहली लाइन में टू कॉमा सिक्स। आप टू कॉमा सिक्स को देखिए, अगर आप टू का स्क्वायर करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, फोर मिलेगा। So this is not valid because यहाँ पे सिक्स आ रहा है, टू कॉमा सिक्स में सिक्स आ रहा है ना कि फोर। तो और टू कॉमा फोर का कोई है भी नहीं यहाँ पे, तो वो पॉसिबल नहीं है। तो केवल यही दो पॉसिबल थे। इस क्वेश्चन को आप लोग मेरे वीडियो को रिपीट कर करके दो तीन बार देखिए, अगर नहीं समझ में आता तो आपको धीरे धीरे बात समझ में आएगी। नेक्स्ट एग्जाम्पल की ओर मूव मूव करेंगे।
यहाँ पे एक दिया हुआ है, मान लो A is equal to two comma three comma five comma six और आर का अर्थ है विभाजित करता है। इस बार रिलेशन कर दिया, विभाजित करता है। तो संबंध R is equal to A cross A को प्रदर्शित कीजिए। अब ए क्रॉस ए ए का ए के साथ ही क्रॉस कराना है, यानी इसमें दो अलग अलग एलिमेंट्स का सेट्स नहीं है, केवल एक ही सेट है, उस सेट का खुद के सेट खुद के साथ क्रॉस कराना है। तो वेल ए क्रॉस ए तो ए क्रॉस ए कराना है, यानी टू का टू के साथ भी होगा, टू के थ्री के साथ, टू का फाइव के साथ, टू के सिक्स के साथ, थ्री का टू के साथ, थ्री के फाइव के साथ, थ्री का सिक्स के साथ, तो सबका अपने साथ होने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपके सामने दिया हुआ है, लेकिन इसमें जो इस कंडीशन को फुलफिल कर रहे हैं विभाजित करने वाला, तो इसमें अगर आप उन ऑर्डर्ड पेयर बनाएँगे जो डिफरेंट ढेर सारे बनेंगे, लगभग जैसे यहाँ पे चार एलिमेंट है और चार का चार के साथ रिलेशन बनाएँगे तो ऑब्वियसली सोलह ऑर्डर्ड पेयर बनेंगे, लेकिन उन सोलह ऑर्डर्ड पेयर में केवल जो दिए हुए एक दो तीन चार पाँच छः छः ही पॉसिबल है, जिसमें लिखा हुआ अतः आर is equal to ये। अब यही क्यों पॉसिबल है, क्योंकि इसमें जो दूसरा एलिमेंट है वो पहले एलिमेंट से डिवाइड हो रहा है। टू टू से डिवाइड हो जाएगा, सिक्स टू से डिवाइड हो जाएगा, थ्री थ्री से डिवाइड हो जाएगा, सिक्स थ्री से डिवाइड हो जाएगा। इसमें देखिए कुछ ऐसे होंगे जो डिवाइड नहीं हो रहे होंगे, उनको हमने यहाँ पे नहीं लिखा है। जैसे कि एक होगा टू कॉमा फाइव, ऑब्वियसली जो ऑर्डर्ड पेयर बनेंगे अगर आप बनाएँगे तो उसमें एक टू कॉमा फाइव भी होगा, उसमें फाइव टू से डिवाइड नहीं हो रहा होगा, इसलिए इसको फाइनल फाइनल आंसर में वो फाइव कॉमा या टू कॉमा फाइव नहीं आ रहा है। ऐसे टू कॉमा थ्री भी होगा, वो भी नहीं आएगा यहाँ पे, थ्री कॉमा फाइव होगा वो भी नहीं आएगा। तो डिफरेंट जो ऑर्डर्ड पेयर होंगे वो कैंसिल आउट हो जाएँगे, वो बाहर आ जाएँगे। आंसर में केवल ये दिए हुए छः ऑर्डर्ड पेयर ही पॉसिबल होंगे जो इस संबंध को संतुष्ट करेंगे। तो मेरी इस बात को आप ध्यान रखिए, इस वीडियो को कई बार देखिए, और इस लिमिटेड टाइम में ये क्लास थोड़ी लंबी जा रही है क्योंकि हमारी पहली क्लास थी और कंसेप्ट थोड़ा डीप है, तो इसको बार बार देखिए, समझिए, पढ़िए, पुराने नोट्स निकालिए, अच्छे से पढ़िए, उन्हें रिवाइज़ कीजिए और लिख के करिए काम। मैं आपको होमवर्क देना चाह रहा था, लेकिन अभी मुझे लग रहा है कि एक वीडियो और देना पड़ेगा आप लोग को, या फिर इसमें एक क्वेश्चन अगर आप नोट करना चाहें, इसमें नेक्स्ट स्लाइड में जो मैं ये yes question number two three और four, second third and fourth question आप लोग ट्राई कर सकते हैं। प्लीज़ इन्हें घर पे क्वेश्चन को ट्राई ज़रूर कीजिए, सॉल्व कीजिए। ओके, फिर मिलते हैं आपसे। Good night.